क्या बोलती पब्लिक, एकदम बढ़िया। तो कैसे आप सभी लोग, उम्मीद करता हूं सभी कोई स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे, अपनी पढ़ाई लगातार जारी रखेंगे। मैं हूं किशन पांडे और ये आपका सबसे खूबसूरत, सबसे विश्वसनीय प्लेटफॉर्म। I hope आप सभी लोग बहुत अच्छे होंगे, लगातार क्लासेस को रिवाइज कर रहे होंगे। जब भी हम फिजिक्स पढ़ाते हैं आपके लगातार कमेंट्स आते हैं कि सर एग्जाम बहुत नजदीक है हमारा और ऑल फार्मूला एक वीडियो में बना दीजिए। तो बेटा ये 10 मिनट आपके लिए बहुत महत्वपूर्ण होने वाली है अगर आप इस साल 2024 बोर्ड परीक्षा में बैठने वाले हैं। तो शुरू से लास्ट तक बने रहिएगा। मोस्ट इंपॉर्टेंट हम आपको फार्मूला बताएंगे जिससे रिलेटेड डिराइवेशन आता है और जिससे रिलेटेड न्यूमेरिकल आपके पूछे जाते हैं। चैप्टर वाइज मैं आपको बताऊंगा। सबसे पहले स्टार्ट करते हैं वैद्युत आवेश तथा क्षेत्र पहले चैप्टर से। और पहले चैप्टर में आपको पता है कि Q equal to I T, ये सबसे पहला फार्मूला होता है। इससे रिलेटेड जैसे मान लीजिए आपको ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन बन जाता है, ठीक है, आवेश का मात्रक और बीमा कैसे बताएं, वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता E इक्वल टू एफ बटे क्यू, ठीक है, इसका मात्रक अगर आपको लिखना है, बल का मात्रक क्या हो जाएगा, न्यूटन, न्यूटन प्रति कूलाम हो जाएगा। फिर इसके बाद बात करते हैं कि विद्युत शक्ति P इक्वल टू क्या होता है, VI। इससे रिलेटेड आपको न्यूमेरिकल पूछे जाते हैं। अगर V इक्वल टू ओम के नियम से IR लिखोगे तो यहां से आ जाएगा, IR जब लिखोगे तो I स्क्वायर R भी होता है। तो ये सब फार्मूले जो बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर आता है वैद्युत फ्लक्स फाई बराबर ई, फाई बराबर ये कॉस थीटा, वैद्युत फ्लक्स तथा गॉस का प्रमेय का ये फार्मूला प्रूविंग के लिए आता है, बहुत इंपॉर्टेंट है। फिर आता है परावैद्युतांक K equal to epsilon upon epsilon naught. कभी कभी आपको एप्सिलॉन नॉट का मान दिया रहता है, कभी कभी आपको इसका मान पूछा जाता है, ये बहुत इंपॉर्टेंट चीज है, न्यूमेरिकल्स में आपको पूछा पूछा जाता है, ठीक है। फिर आता है कि वैद्युतशीलता का, वैद्युतशीलता का जैसे हमने अभी आपसे कहा कि मात्रक पूछा जाता है, तो एक बटे एफ कैसे आया, ये कूलाम के नियम से आया। अब अगर आपको इसकी बीमा निकालनी है तो ये आवेश है, आवेश का क्या हो जाएगा, coulomb, coulomb into coulomb, coulomb का स्क्वायर पर न्यूटन मीटर का स्क्वायर, ये एप्सिलॉन नॉट की क्या हो जाएगी, बीमा हो जाएगी। फिर आता है रेखीय आवेश घनत्व, तो आवेश का सतत वितरण से सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है। जब आप application of Gauss theorem, Gauss के नियम का अनुप्रयोग प्रूविंग आती है, उसमें ये तीनों फार्मूले, रेखीय आवेश घनत्व, क्षेत्रीय यानी कि पृष्ठ आवेश घनत्व कहिए, चाहे क्षेत्रीय आवेश घनत्व कहिए, या फिर आयतन आवेश घनत्व कहिए, तीनों के तीनों फार्मूले बहुत इंपॉर्टेंट है, इसकी प्रूविंग में इस्तेमाल बहुत पड़ती है, याद रखिएगा, सबसे इंपॉर्टेंट है। फिर आता है वैद्युत विभव तथा धारिता। स्थिर वैद्युत विभव तथा धारिता में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट क्या है, यहां से आप परिभाषा भी बना सकते हैं अगर आप चाहें तो। अगर आपको सिर्फ फार्मूला याद है और अगर आप चाहते हैं कि हम परिभाषा भी लिख दें, अगर हम वैद्युत विभव की परिभाषा कह दिया तो आपको पता है कि एकांक परीक्षण आवेश को एक बिंदु से दूसरे बिंदु तक लाने में जो किया गया कार्य होता है उसी को हम वैद्युत विभव कहते हैं। मात्रक लिखना हो तो यहां से कार्य का मात्रक कितना हो जाएगा, जूल, जूल प्रति कूलाम हो जाएगा। तो सबके मात्रक भी याद रखेंगे बीमा। फिर आता है वैद्युत द्विध्रुव, सबसे important P equal to two L Q, ठीक है। जब हम दो आवेश समान परिमाण तथा विपरीत प्रकृति के आवेश को बहुत अल्पतम दूरी पर रखते हैं तो ऐसा समायोजन हमारा क्या कहलाता है, वैद्युत द्विध्रुव कहलाता है। वैद्युत द्विध्रुव का आघूर्ण क्या होता है, टाउ बराबर होता है P इंटू ई, टाउ बराबर क्या होता है, P या फिर P साइन थीटा। फिर आता है धारिता C बराबर क्या होता है, Q बटे वी। धारिता से सबसे ज्यादा ये पूछे जाने वाला सवाल है। फिर आता है कि वैद्युत विभव, बिंदु आवेश के कारण वैद्युत विभव का ये सूत्र होता है, बहुत इंपॉर्टेंट है, यहां से आपको न्यूमेरिकल पूछा जाएगा मेरे भाई। फिर आता है संधारित्र की स्थितिज ऊर्जा U equal to half C V square, इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल आपको देखने को मिलेगा, तो न्यूमेरिकल का ये सबसे ज्यादा Important Formula है आपके लिए। फिर आता है वैद्युत धारा, देखो वैद्युत धारा हो गया और प्रत्यावर्ती धारा, यहां से आपके न्यूमेरिकल्स बनते ही बनते हैं मेरे भाई, Important Formula नोट कर लो। R equal to V upon I, Ohm का नियम है पहला। फिर आता है विशिष्ट प्रतिरोध या प्रतिरोधकता, और प्रतिरोध की ताप पर निर्भरता इस बार एग्जामिनेशन में आपको देखने को मिलेगी, याद रखना। और चालकता, और विशिष्ट चालकता का फार्मूला क्या होता है, के इक्वल टू वो किसका होता है, विशिष्ट प्रतिरोध का क्या होता है, व्युत्क्रमानुपात होता है, ठीक है। फिर आता है धारा घनत्व तथा धारा घनत्व करंट डेंसिटी के बारे में, अपवहन वेग, ये सब चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, आप याद रखिएगा। फिर आता है वैद्युत धारा I equal to Q by T, इस चीज को तो हम पहले ही पढ़ चुके हैं। फिर अगर हम बात करें वैद्युत ऊर्जा आवेश गुणते वैद्युत विभव, उसके बाद आता है कि वैद्युत शक्ति P बराबर जो हमने आपको बताया I R और आई स्क्वायर आर, ये हमने आपको पहले ही बता दिया। और गतिमान आवेश तथा चुंबकत्व वाले चैप्टर से क्या इंपॉर्टेंट है, B equal to E by V, वैद्युत क्षेत्र अपान वेग होता है। लॉरेंज बल की proving F equal to Q V B sine theta की, इसकी प्रूविंग आपके एग्जामिनेशन में आती है, यानी कि इसका डेरिवेशन आपको पूरा याद करना है। फिर आता है प्रकाश की चाल, ये वाला रिलेशन बहुत इंपॉर्टेंट है, ये रिलेशन आपको एग्जामिनेशन में देखने को मिल सकता है, ये मोस्ट इंपॉर्टेंट है। पिछले हम अगर पांच सात साल के पेपर के प्रीवियस ईयर के पेपर देखें तो ये रिलेशन जरूर आपके एग्जामिनेशन में पूछा जाता है। फिर आता है टाउ बराबर M B sine theta, tau बराबर एम बी, इसका भी इससे रिलेटेड आपको न्यूमेरिकल पूछा जाता है, याद रखने का। आघूर्ण से तो एक डेरिवेशन और एक न्यूमेरिकल फिक्स है हर साल आपके पेपर में। फिर चुंबकीय द्विध्रुव का आघूर्ण एम बराबर क्या होता है, एन आई ए होता है मेरे भाई, जो बहुत इंपॉर्टेंट है। मैं इसलिए इस वीडियो को ऐसे आपको समराइज करके बता रहा हूं ताकि इसमें हम आपको इंपॉर्टेंट फार्मूले की सीरीज बता सकें और सिर्फ 10 से 15 मिनट के अंदर हम सारे फार्मूले आपको बता दें कि क्या चीजें इंपॉर्टेंट है, किस पे आपको ज्यादा फोकस करना है, किसके फार्मूले पे डेरिवेशन आता है और किस फार्मूले पे न्यूमेरिकल पूछा जाता है। ठीक है मेरे भाई, चुंबकीय फ्लक्स फाई बराबर क्या होता है, बी ए, याद रखिएगा। प्रेरित विद्युत वाहक बल ई बराबर क्या होता है, वी बी एल, ठीक है, याद रखिएगा। फिर आता है प्रत्यावर्ती धारा, यहां से जितने भी सूत्र मैं बता रहा हूं मोस्ट इंपॉर्टेंट है और इसको नोट कर लेना और याद रखना, क्योंकि यही फार्मूला आप कंफ्यूज होते हो और यही फार्मूला भूल जाते हो। सबसे ज्यादा आप किताब उठाएंगे तो आपको धारा का शिखर मान, ठीक है, धारा का विभव का शिखर मान, ये I R M S और आई नॉट दोनों का मान पूछा ही पूछा जाता है और इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल। प्रत्यावर्तित वोल्टेज का वर्ग वर्ग मान मूल मान, जैसे आपने धारा का शिखर मान पढ़ा वैसे वोल्टेज का शिखर मान पढ़ेंगे, V R M S equal to V naught upon में रूट टू होता है। और ये जो फार्मूला दिख रहा है मोस्ट इंपॉर्टेंट है, इसका स्क्रीनशॉट लेना है, यानी कि आपका पीडीएफ तो इसका मिल भी जाएगा, ठीक है। ओमेगा एल बराबर एक्स एल बराबर two pi F into L होता है, जहां एफ क्या है, एक आवृत्ति है, एक्स का प्रेरण प्रतिघात, ठीक है। ये चीजें बहुत इंपॉर्टेंट है, जितने फार्मूले आपको स्क्रीन पर दिख रहे हैं हर साल पूछा जाता है, ठीक है। फिर हम बात करते हैं प्रतिबाधा इंपिडेंस और कंडीशन ऑफ रेजोनेंस। एलसीआर परिपथ में अनुनाद की स्थिति इस बार एग्जामिनेशन में पूछा ही जाएगा, समझ गए। हमने वो फार्मूला लिया है कि जो आपके एग्जामिनेशन में आता ही है, याद रखिएगा। प्रत्यावर्ती धारा बहुत इंपॉर्टेंट है। इसके बाद दूसरी बुक स्टार्ट करते हैं, किरण प्रकाश की एवं प्रकाशिक यंत्र से। इस वाले चैप्टर से गोली पृष्ठ पर अपवर्तन का सूत्र, इसकी डेराइवेशन आपको आएगी और इसका डेराइवेशन हमने आप प्लेलिस्ट से उठा के देखें कि इसका डेराइवेशन हमने कराया है, गोली पृष्ठ द्वारा प्रकाश का अपवर्तन का सूत्र। याद रखिएगा ये वाला सूत्र बहुत इंपॉर्टेंट है और इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल पूछा जाता है, इसको ध्यान में रखेंगे अपने दिमाग में। फिर लेंस की क्षमता का सूत्र लगभग लगभग इससे एक न्यूमेरिकल बनता है, वो भी दो नंबर का मिनिमम, ठीक है, याद रखेंगे। फिर हम बात करें रेखीय आवर्धन क्षमता, प्रतिबिंब की लंबाई बटे वस्तु की लंबाई, ठीक है, दर्पण के लिए यह है। फिर प्रकाश संबंधित सूत्र, प्रकाश संबंधित सूत्र एफ बराबर आर बाई टू होता है, ठीक है, ये तो क्लास टेंथ में भी हम लोग पढ़े हैं। और दर्पण के लिए सूत्र, इससे रिलेटेड न्यूमेरिकल, दर्पण और लेंस के लिए दोनों में चिन्ह परिपाटी का ध्यान रखेंगे। और ये सबसे सिंपल, मतलब अगर हम बात करें न्यूमेरिकल अगर कहीं से बहुत सिंपल आएगा तो वो इस वाले चैप्टर से आएगा। और प्रकाशी एक ऐसा चैप्टर है मेरे भाई, प्रकाशिकी एक ऐसा चैप्टर है जो आपको तेरह मार्क्स ला के देख रहा है, याद रखिएगा। प्रकाश की जो ऑप्टिक्स आपका है बेटा वो तेरह मार्क्स आपको देगा, इसलिए याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट है आपके लिए। फिर आता है रेखीय आवर्धन क्षमता प्रतिबिंब से दूरी बटे वस्तु की दूरी, याद रखेंगे। उत्तल लेंस के लिए और उत्तल लेंस के लिए रेखीय आवर्धन क्षमता माइनस we बटे यू होता है, याद रखेंगे। फिर पतले लेंस द्वारा प्रकाश का अपवर्तन का सूत्र, पतले लेंस द्वारा देखिए क्या अंतर है, वहां पे प्लस था दर्पण के लिए, यहां पे क्या है लेंस में माइनस रहेगा। दर्पण में क्या रहेगा प्लस, और लेंस के लिए क्या रहेगा माइनस, बस इतना याद रखेंगे। एक बटे एफ बराबर एक बटे बी माइनस एक बटे यू हो जाएगा, ठीक है। फिर हम अगले पड़ाव पे चलते हैं, संपर्क में रखे दो लेंसों की फोकस दूरी, दो लेंस रखा है, तीन लेंस रखा है, इससे रिलेटेड आपके फार्मूले की प्रूविंग आती है, ठीक है। और लेंस के लिए न्यूटन का सूत्र याद रखिएगा, न्यूटन का फार्मूला भी बहुत इंपॉर्टेंट है लेंस के लिए। फिर हम बात करते हैं रेले का नियम, प्रकाश के प्रकीर्णन और तरंग दैर्घ्य के चतुर्घात के व्युत्क्रमानुपाती होता है, ये वाला रेले का नियम। इससे रिलेटेड अगर हम बात करें मॉडर्न फिजिक्स में तो इससे रिलेटेड आपको देखिए एक तो एमसीक्यू में क्वेश्चंस मिल जाएगा, अगर छह एमसीक्यू आएंगे तो एक एमसीक्यू लगभग इधर से फंसता है जहां से मैं बता रहा हूं आपको। फिर आता है अपवर्तनांक mu equal to tan IP, यानी कि ब्रूस्टर का नियम। आपको ब्रूस्टर का नियम ध्रुवण कोण के बारे में मोस्टली आप उठा के देखिए, लगभग 11 सेट आपके बोर्ड एग्जाम 2024 में बनते हैं मेरे भाई, लगभग 7 सेट में पिछली बार फंसा था ब्रूस्टर का नियम, याद रखिएगा ये बहुत इंपॉर्टेंट है। विकिरण तथा द्रव्य की द्वैतीय प्रकृति से संबंधित सूत्र आपको E equal to H nu, अगर मॉडर्न फिजिक्स से कहीं से भी कुछ सूत्र बनता है या फिर कोई न्यूमेरिकल बनता है तो मेरे भाई ये जो टॉपिक आपको दिख रहा है यही से बनता है। इसलिए मैं आपको ये बता रहा हूं कि कौन सा फार्मूला इंपॉर्टेंट है और किस फार्मूले का डेराइवेशन आपके एग्जामिनेशन में आता ही आता है, ठीक है, और वो एग्जैक्टली आपके एग्जामिनेशन में आएगा, इस बात का ध्यान रखेंगे। इसके अलावा अगर मैं आपको और भी एक दो फार्मूले एकदम एग्जैक्ट बताने की कोशिश करूं तो आप इस बात को याद रखिएगा, नोट कर लीजिएगा। अगर आप पहले चैप्टर से देखो अक्षी तथा निरक्षीय स्थिति वाली द्विध्रुव के अक्षीय तथा निरक्षीय स्थिति वाला ये वाला फार्मूला है, दोनों की डेराइवेशन याद रखिएगा। वैद्युत क्षेत्र की तीव्रता वैद्युत द्विध्रुव द्वारा, ये वाला याद रखिएगा, अक्षीय स्थिति पर और निरक्षीय स्थिति पर, ठीक है। अब इसका फार्मूला आता है, इसका रेशियो भी पूछा लिया जाता है, इस बात को ध्यान रखेंगे। पहले चैप्टर से हमने आपको ये फार्मूले, सारे फार्मूले का पीडीएफ आपको मिल जाएगा मेरे भाई। पहले चैप्टर से लेके आखिरी चैप्टर तक मोस्ट इंपॉर्टेंट फार्मूले की सीरीज आपके पास होना चाहिए। कभी भी समय मिले तो सारे फार्मूले को याद रखें। इस वीडियो को ज्यादा से ज्यादा प्यार और सपोर्ट दें, और आपको नेक्स्ट वीडियो किस टॉपिक पे चाहिए वो भी कमेंट करके बताएं, और इस साल आपका क्या सपना है कि आप बोर्ड एग्जाम में कितने मार्क्स लाना चाहते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आएगी तो प्लीज अपने दोस्तों के साथ जरूर शेयर करिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत।